Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज आपके सामने अगेन मैथमेटिक्स का लेक्चर वीडियो में लेकर आ चुका हूं दोस्तों, जिसमें हम ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का मैथमेटिक्स वन सब्जेक्ट का पार्ट वन सब्जेक्ट का जो पहला चैप्टर हमने ऑलरेडी स्टार्ट किया हुआ था, one of the most interesting chapter mathematical logic, तो आज उस चैप्टर का हम लाए हैं लगातार चौथा लेक्चर। जी हाँ दोस्तों, कंटिन्यूअसली हमारा मैथ्स एंड फिजिक्स का ट्वेल्थ का लेक्चर बहुत ही बेहतरीन तरीके से स्टार्ट हो गया है। तो अगर आप नहीं जानते हो यार, हमने ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का इस साल नया बैच चालू किया है हमारे JR Tutorials के चैनल पर पहली बार, तो आप लोग को हमें सपोर्ट जरूर से करना है, क्योंकि यार इसके पहले हमने इलेवंथ स्टैंडर्ड तक हर एक चीज बढ़ाया है दोस्तों। आप सभी स्टूडेंट जानते होंगे, हम दो साल से कड़ी मेहनत कर रहे हैं हमारे इस JR Tutorials YouTube channel पे, ताकि हर बच्चों को हम एक कंसेप्चुअल नॉलेज के तौर पे बहुत अच्छा नॉलेज दे पाए। तो आज हमारा जो लेक्चर नंबर फोर है ये हम स्टार्ट करेंगे। इसके पहले एक और चीज मैं बता दूं कि फिजिक्स का लेक्चर भी संजीव सर बहुत अच्छे तरीके से ले रहे हैं, और आपका जो बचा हुआ सब्जेक्ट है यानी बायोलॉजी बच रहा है और केमिस्ट्री बच रहा है, ये भी बहुत जल्दी आपको देखने मिलेगा। इसका पहला चैप्टर की शुरुआत हो जाएगी। आपको बस एक काम करना है कि हमारे जितने भी वीडियोस आपको मिल रहे हैं ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स को, अपने दोस्तों के साथ प्लीज एक बार शेयर कीजिएगा और उनको बोलो सिर्फ एक बार हमारे वीडियोस देखो। अगर आपको अच्छा लग रहा है, हमारा जो पढ़ाने का तरीका है, कंसेप्चुअल नॉलेज अगर आपको समझ में आ रहा है, तो प्लीज आप हमारे वीडियोस को और हमारे चैनल को प्यार जरूर देना, ठीक है। बस एक बार शेयर करो ताकि लोगों तक पता चल जाए कि यार हमारे JR Tutorials पे अब ट्वेल्थ के वीडियोस भी आने लग गए हैं। और बाकी यार इलेवन टेंथ स्टैंडर्ड और बाकी उसके पहले के सेवन्थ एट नाइन टेन इलेवन हर एक चीज तो पहले से चैनल पे है, तो आप जाके पढ़ाई कर सकते हो, अपने छोटे भाई बहन फ्रेंड्स रिलेटिव्स हर एक को शेयर कर सकते हो। चलिए शुरुआत करते हैं, ज्यादा टाइम नहीं लेंगे। तो आज दोस्तों हमारा जो Mathematical Logic के चैप्टर है, इसमें हम लोग को पढ़ना है स्टेटमेंट पैटर्न क्या होता है, लॉजिकल इक्विवेलेंस क्या होता है, टॉटोलॉजी, कॉन्ट्राडिक्शन एंड कंटिजेंसी क्या होता है। ये सभी टॉपिक्स आज हम लोग साइमल्टेनियसली पढ़ने वाले हैं। आपको ध्यान लगा के देखना है, एक एक करके सब चीज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे स्टेटमेंट पैटर्न की। अब ये स्टेटमेंट पैटर्न होता क्या है? जैसे कि आप एक चीज जानते हो कि हमने इसके पहले के जो लेक्चर्स में पढ़ा था, कोई भी चीज में हमने देखा था एक वर्ड था पी, एक वर्ड था क्यू, तो ये क्या है? It is nothing but the alphabets. क्या है ये? अल्फाबेट्स है, तो हमने यूज किया था। और बेसिक तौर पे हमने एक चीज स्टडी भी किया था, अगर आपको याद होगा, कि जो भी लेटर्स यूज होते हैं, ठीक है, लेटर्स यूज टू डिनोट, ठीक है ना, हम लोग कोई भी लेटर्स को जब यूज करते हैं, लेटर्स यूज टू डिनोट, किसको डिनोट करते हैं वो? स्टेटमेंट को। Letter use to denote the statements, ठीक है, letter use to denote the statements is called as the statement letter. इसको हम लोग क्या बोलेंगे? स्टेटमेंट लेटर्स। क्या बोलेंगे दोस्तों? स्टेटमेंट लेटर्स। मतलब कोई भी लेटर्स, कोई भी लेटर्स, जैसे अल्फाबेट्स में लेटर्स होते हैं ए से लेकर जेड तक, तो लेकिन कोई भी लेटर्स अगर यूज हो रहा है ताकि हम लोग कोई भी एक स्टेटमेंट को डिनोट कर सके। जैसे आपको याद होगा कि प्रीवियस लेक्चर्स में हमने डिनोट किया था कि पी, तो फॉर एग्जांपल एक स्टेटमेंट था हमारा कि सन rises in east, ये हमारा स्टेटमेंट था। तो मुझे ये स्टेटमेंट को एक लेटर के फॉर्म में लिखना है, डिनोट करना है। तो मैं क्या लिखूँगा कि इसको मैं मान लूँगा कि ये हमारा पी है, और कंडीशन क्या है इसका, ये एक स्टेटमेंट है, ट्रू स्टेटमेंट है, सन राइजेस ईस्ट में ही होता है, तो इसका पी का जो वैल्यू आ जाएगा वो करस्पॉन्ड हो जाएगा टी से, यानी पी का वैल्यू, पी का जो ट्रुथ वैल्यू है वो टू है, ट्रू है, करेक्ट है। ये हमने आपको ऑलरेडी पढ़ाया हुआ है, प्रीवियस लेक्चर जाके देखो आपको पूरा कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। आज का बेहतरीन लेक्चर है क्योंकि आज एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं, टॉटोलॉजी, कॉन्ट्रडिक्शन एंड कंटिंजेंसी। ये अगर पढ़ लोगे और लॉजिकल इक्विवेलेंस जो पढ़ाने वाला ये पढ़ लोगे ना, समझ लो जो इसके बाद का एक्सरसाइज है 1.2, उसका आधा से ज्यादा कंसेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा। समझ में आ रहा है? ध्यान से देखना, छोटा ही वीडियो है, ज्यादा बड़ा लेता नहीं हूँ मैं, आप जानते ही हो। तो यहाँ पे एक चीज आपको समझ में आया कि जो भी लेटर्स यूज होते हैं स्टेटमेंट को डिनोट करने के लिए, उसी लेटर्स को हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, स्टेटमेंट लेटर्स। क्या कहते हैं दोस्तों, स्टेटमेंट लेटर्स। समझ में आया ये चीज, स्टेटमेंट लेटर्स क्या होता है। अब ये जो स्टेटमेंट लेटर्स की अगर मैं बात करूँ, ये जो स्टेटमेंट लेटर्स है, अगर इसके साथ, ये जो स्टेटमेंट लेटर्स है इसके साथ मैं ऐड कर दूँ कनेक्टिव्स, इसके साथ अगर मैं ऐड कर दूँ, क्या ऐड कर दूँ, कनेक्टिव्स। कनेक्टिव्स का मतलब क्या होता है, कोई भी चीज हो सकता है, कनेक्टिव्स बहुत सारे होते हैं, जैसे कि हमने पढ़ा था ये और होता है, ये एंड होता है, ये कंडीशनल होता है, उसके बाद ये बाय कंडीशनल होता है, ये निगेशन होता है। अगर ये जो कनेक्टिव्स है जो हमने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है दोस्तों, इसके ऊपर का ट्रुथ टेबल भी हमने पढ़ा हुआ है, अगर ये, अ, कनेक्टिव्स को हम लोग किसी भी लेटर्स के साथ यूज करते हैं तो जो फॉर्मेशन होता है उसको हम लोग बोलते हैं दोस्तों स्टेटमेंट पैटर्न। उसको हम लोग क्या बोलेंगे, उसको हम लोग बोलेंगे स्टेटमेंट, स्टेटमेंट पैटर्न। अब देखो यहाँ पे एग्जांपल क्या है स्टेटमेंट पैटर्न का, अगर मैं बात करूँ यहाँ पे कि स्टेटमेंट पैटर्न का एग्जांपल क्या है, लेकिन एग्जांपल के पहले मैं आपको बता दूँ कि ये जो स्टेटमेंट पैटर्न है इसको एक और नाम से जाना जाता है जिसको हम लोग बोलते हैं प्रीपोजिशन। क्या कहते हैं दोस्तों, एक और नाम से जाना जाता है, that is statement pattern is also called as a preposition. ये याद रखना, कभी-कभी एमएससीटी का जब तैयारी करोगे आप लोग आगे जाके, वैसे हम लोग लेके आएँगे। देखो ये हमारा ट्वेल्थ का बैच अभी चालू हुआ है, यानी कि जब आप लोग का जब एमएचटी का टाइम आएगा, यानी नेक्स्ट ईयर 2023-24 का जो बैच आएगा, उसमें हम आपको एमएचटी की पूरी तैयारी करा देंगे। इस साल भी हमें कराना था, लेकिन हमने अभी जस्ट ट्वेल्थ स्टार्ट किया है। अगर हम अभी से कराएँगे तो बच्चे बोलेंगे कि सर आप तो अभी से ट्वेल्थ करा रहे हो, अभी से एमएचटी कराने लगे, तो मिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो that's why हमने डिसाइड किया कि ये पूरा ईयर हम लोग बहुत अच्छी तरीके से आपको ट्वेल्थ पढ़ाएँगे, एंड जैसे ट्वेल्थ हमारा खत्म हो जाएगा, आप लोग का बोर्ड एग्जाम खत्म हो जाएगा, आप लोग के लिए एमएचटी के लिए भी क्रैश कोर्स आने शुरू हो जाएँगे, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट रहेंगे हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials के ऊपर। टेंशन बिल्कुल मत लेना, जितना एनर्जी है सब लगा दूँगा, फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहा हूँ। आप जानते हो दो साल से नोबल, अ, काम कर रहा हूँ, नोबल काम मतलब जानते ही हो, फ्री ऑफ कॉस्ट सब चीज देना, और वो भी ऐसा नहीं कि सिर्फ एक सब्जेक्ट दो सब्जेक्ट पढ़ाता हूँ, जितना हो सके मेरे से पढ़ाता हूँ और सब चीज करेक्ट पढ़ाता हूँ, नॉलेज आपको देता हूँ, जितना हो सके मेरे पास है वो नॉलेज मैं दे रहा हूँ। तो इसको क्या बोलते हैं, प्रीपोजिशन बोलते हैं। अब एग्जांपल थोड़ा सा स्टडी करते हैं दोस्तों। जैसे कि मैं अगर, अ, एग्जांपल के तौर पे मैंने आपको बताया कि कोई भी लेटर्स अगर स्टेटमेंट को डिनोट करता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्टेटमेंट लेटर्स बोलते हैं, और वही स्टेटमेंट लेटर्स अगर कनेक्टिव के साथ जुड़ जाएँगे तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, स्टेटमेंट पैटर्न बोलेंगे। तो उसका एग्जाम्पल लेट सपोज कि बहुत सारे एग्जाम्पल्स हमारे पास है कि मैं बात करूँ पी मेरा एक क्या है, स्टेटमेंट लेटर है, स्टेटमेंट लेटर है ना पी, उसके साथ मैंने जोड़ दिया कनेक्टिव क्यू, तो जब दो स्टेटमेंट लेटर को एक कनेक्टिव अगर जोड़ रहा है तो ये जो चीज हो जाएगा ये क्या कहलाएगा, ये कहलाएगा स्टेटमेंट पैटर्न। <coughs> समझ में आ रहा है क्या कहलाएगा? स्टेटमेंट पैटर्न कहलाएगा। देखो बहुत लॉजिक है इसका, बहुत सिंपल है, आगे जाके टफनेस बढ़ेगा, लेकिन ये पहले जो बेसिक चीज है, कंसेप्ट जो है वो समझ लो, बहुत ईजी है। तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, इसको हम लोग बोलेंगे स्टेटमेंट पैटर्न। अभी बहुत सारे एग्जांपल्स है स्टेटमेंट पैटर्न के, जैसे ये पी कंडीशनल क्यू लिख दिया मैंने, मैं ऐसा लिख सकता हूं पी बाय कंडीशनल क्यू लिख सकता हूं, मैं ऐसा लिख सकता हूं क्या पी एंड क्यू लिख सकता हूं, मैं ऐसा लिख सकता हूं कि पी और क्यू लिख सकता हूं, या फिर मैं निगेशन ऑफ पी लिख सकता हूं, that is a combination of letter and connectives, that is also called as the statement pattern. तो ये जितने भी चीजें हुए दोस्तों, ये जो एग्जांपल्स जो मैंने लिखा है, ये सभी क्या है, ये सभी है एक स्टेटमेंट पैटर्न जो कि हमारा टॉपिक है। तो उम्मीद कर रहा हूं कि ये जो टॉपिक है इसका बेसिक कॉन्सेप्ट प्लस एग्जांपल्स क्या है ये आपको समझ में आ गया होगा। इससे ज्यादा बेहतरीन तरीके से हम समझा नहीं सकते, क्लियर हो गया होगा हर एक बच्चे को। अगर कुछ भी डाउट है तो आप कमेंट करो, हम पूरी कोशिश करेंगे रिप्लाई करने की, लेकिन मैं ऐसा मान के चलता हूं कि आप लोग को ये जो टॉपिक है हमारा बेसिक वाला, ये आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, अब एक और चीज समझने की कोशिश करो। यहां पे हम लोग टॉटोलॉजी, कॉन्ट्राडिक्शन, कंटीजेंसी स्टार्ट करेंगे, लेकिन इसके पहले आपको एक चीज और समझना पड़ेगा। एक चीज क्या समझना पड़ेगा कि आप लोग को पता है कि ये जो स्टेटमेंट पैटर्न है ये होता क्या है, ये समझ में आ गया। अब इसके पहले आपको एक और चीज समझना है। क्या समझना है दोस्तों, यहां पे मैं आपको बता दूं, एक टॉपिक है हमारा जिसको हम लोग बोलते हैं दोस्तों ट्रुथ टेबल। क्या बोलते हैं? Truth table. अब आपको एक चीज समझा दूं मैं, ट्रुथ टेबल होता क्या है, बहुत बेसिक सा है। अगर हम लोग कोई भी, अगर हम लोग क्या करते हैं, एक कोई टेबल है, समझ लो कि मैं क्या करता हूं, एक छोटा सा टेबल बनाता हूं। लेट सपोज, ठीक है, लेट सपोज मैं क्या करता हूं दोस्तों, एक छोटा सा टेबल बनाता हूं। देखो यहां पे ध्यान से, ध्यान से देखना, आपके सामने ही बना रहा हूं, ठीक है, आपके सामने मैं एक टेबल बना रहा हूं। ध्यान से देखना बच्चे लोग, कोई टेंशन वाली बात नहीं। आपके सामने मैं एक टेबल को ड्रॉ कर रहा हूं, देखो ध्यान से बिल्कुल, ठीक है। इसको मैं लिखता हूं पी, इसको मैं लिखता हूं क्यू, इसको मैं लिखता हूं पी एंड क्यू, ठीक है। तो हमारा पी का वैल्यू मतलब ट्रू ले रहा हूं, इसका ले रहा हूं मैं क्यू का फॉल्स। तो ट्रू, पहला कंडीशन ट्रू ट्रू, दोनों के लिए पहला कंडीशन में क्या ले रहा हूं दोस्तों, ट्रू और ट्रू ले रहा हूं, ठीक है, ट्रू और ट्रू हो गया। दूसरा ट्रू फॉल्स ले रहा हूं, तीसरा फॉल्स ट्रू ले रहा हूं और चौथा फॉल्स फॉल्स ले रहा हूं, ठीक है। अब आंसर क्या आएगा हमारा according to the logical table जो हमने पहले पढ़ा हुआ है, क्या पढ़ा हुआ है कि ट्रुथ एंड ट्रुथ क्या होता है, आपको पता होगा कि जब भी एंड आता है, एंड जब भी आएगा, एंड जो कनेक्टिव है हमारा, ठीक है ना, एंड जिसको हम लोग कंजंक्शन भी बोलते हैं, आपको याद होगा conjunction, disjunction, conditional, biconditional, negation हमने पढ़ा हुआ है, करेक्ट है। तो ये क्या है, कंजंक्शन है, पहला एंड सिंबल है। तो पी एंड क्यू में हमेशा एक कंडीशन याद रखना, कैसे याद रखोगे टेबल, कि जब ट्रू ट्रू रहेगा तो ही ट्रू है, करेक्ट है, तो ट्रू ट्रू रहेगा तो ही ट्रू है, बाकी सब फॉल्स है, करेक्ट है, बाकी सब फॉल्स है। तो यहां पे जो वैल्यू आ रहा है ना, ये जो आपको ये जो दिख रहा है ना, ये जो वैल्यू क्या दिख रहा है आपको कि एक ट्रू दिख रहा है, दूसरा फॉल्स दिख रहा है, ये फॉल्स दिख रहा है, ये फॉल्स दिख रहा है। तो ये एक्चुअल में जो वैल्यू आ रहा है ना, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, ट्रुथ वैल्यू। इसको हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, ट्रुथ वैल्यू बोलते हैं। और ये जो पूरा टेबल ड्रॉ हुआ है इसी को हम लोग एक्चुअली क्या बोलेंगे, ट्रुथ टेबल। क्या बोलेंगे? ट्रुथ टेबल बोलेंगे। तो ये सिंपल सा है, ये तो अपना बेसिक वाला है, लेकिन ऐसे ऐसे आगे बढ़ोगे मैं आपको पूरा प्रॉपर तरीके से यहाँ पे डायग्राम्स के थ्रू एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा कि ट्रुथ टेबल क्या होता है। लेकिन आप एक चीज मान के क्या चलोगे कि जब भी हम लोग कोई दो क्या लेंगे, स्टेटमेंट पैटर्न को लेंगे और स्टेटमेंट पैटर्न का हम लोग ट्रुथ वैल्यू निकालेंगे, तो जो टेबल बनेगा that is nothing but the truth table. ये आपको ध्यान में रखना है, करेक्ट है। तो उम्मीद करता हूं कि ये जो ट्रुथ टेबल है आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। और ये ट्रुथ टेबल क्या है, it shows the various combination of all the truth values. Truth value के जितने जितने कॉम्बिनेशंस बनेंगे वो हम लोग का बताता है, that is nothing but the truth table. ये आपको समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं जो हम लोग आपको पढ़ाना था, जो कि मेन बहुत ही बेहतरीन टॉपिक है, जिसका नाम है दोस्तों tautology, contradiction and contingency. One of the most important topic of this chapter, क्योंकि पूरा का पूरा प्रैक्टिस सेट यानी एक्सरसाइज जो है आपका 1.2 वाला, ये पूरा इसी के ऊपर बेस है। और आप ये अगर सीख लेते हो तो ट्रस्ट मी दोस्तों, इतना बेहतरीन तरीके से ये समझ में आएगा ना कि टॉटोलॉजी लोग डरते हैं, अरे यार टॉटोलॉजी क्या होता है, टॉटोलॉजी क्या होता है, कॉन्ट्राडिक्शन क्या होता है। ये इतना इजी है कि सिर्फ एक वर्ड में इसका पूरा मीनिंग छुपा हुआ है, एक वर्ड में पूरा का पूरा तीनों टॉपिक का मीनिंग छुपा हुआ है। इसको समझ लो, फिर आपको एग्जाम्पल्स भी बताऊंगा, ठीक है, समझ में आ रहा है। चलो तो सबसे पहले यहां पे हम लोग स्टार्ट करेंगे टॉटोलॉजी से। टॉटोलॉजी होता क्या है? अब देखो यहां पे पहला वर्ड है टॉटोलॉजी। टॉटोलॉजी जिसका ट्रुथ वैल्यू ट्रू आए, समझ में आ रहा है। टॉटोलॉजी क्या है कि ये एक ऐसा है कि जिसका ट्रुथ वैल्यू ट्रू आए for all the possible combination. मतलब हम एक टेबल बना रहे हैं, समझ लो एक ट्रुथ टेबल है हमारे पास, और वो ट्रुथ टेबल में जो हमारा लास्ट का जो लाइन है या फिर लास्ट का जो कॉलम है, हम उसको चेक कर रहे हैं, तो हम लोग को ये दिख रहा है कि जितने भी वैल्यू है वो सब क्या आ रहे हैं दोस्तों, ट्रू आ रहे हैं। जितने भी कॉम्बिनेशंस हमने ट्राई कर लिया, P and Q, P और Q, जो भी कॉम्बिनेशंस अवेलेबल है उस टेबल के अंदर, मैं आपको बताऊंगा अभी टेबल, don't worry, लेकिन पहले थ्योरेटिकल चीज समझ लो। तो जितने भी कॉम्बिनेशन है, जितने भी पॉसिबल कॉम्बिनेशन है, ऐसा नहीं कि कुछ भी बना लोगे, पॉसिबल होना चाहिए, जितने भी पॉसिबल कॉम्बिनेशन है वो सभी में क्या आ रहा है, अगर ट्रू आ रहा है तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे दोस्तों, हम लोग उसको बोलेंगे टॉटोलॉजी। क्या बोलेंगे दोस्तों, उस चीज को टॉटोलॉजी बोलेंगे। एंड आपको बता दूं कि इसको डिनोट किया जाता है ये स्मॉल लेटर टी से, स्मॉल लेटर टी से टॉटोलॉजी को डिनोट किया जाता है। बहुत सिंपल याद रखना, T for tautology, small letter T से इसको डिनोट किया जाता है। एग्जाम्पल ये है हमारा पी और निगेशन ऑफ पी। अब ये आया कैसे मैं बताऊंगा, पी और निगेशन पी दिमाग में रख लो, ये तीनों को मुझे बताना तो फिर एक सरप्राइज मिलेगा आपको। ये तीनों को मुझे बताना तो अभी आपको मुझे मालूम है कि आपको लग रहा होगा कि सर आपने एग्जांपल लिखा है पी और नेगेशन ऑफ पी, ये एक टॉटोलॉजी कैसे हुआ, अभी आपको बताऊंगा, अभी आपको बताऊंगा। थोड़ा सा पेशेंस लगेगा दोस्तों, ज्यादा नहीं मांग रहा हूं, सिर्फ एक मिनट मांग रहा हूं, क्योंकि ये दोनों टॉपिक को साथ में एक्सप्लेन करूंगा, फिर तीनों को एक ही साथ एक ही टेबल के अंदर प्रूफ करके दिखाऊंगा आप लोग को। मेरे पे भरोसा है ना यार, अगर नहीं होगा तो भी कोई बात नहीं, लेकिन एक बार एक मिनट खाली मांग रहा हूं आपका, एक मिनट खाली ये सुन, आप सुनो, और मैं आपको देखो अगला एक ऐसा चीज बताऊंगा जो आपने कभी देखा नहीं होगा इसके पहले, ठीक है। तो ये समझ में आ गया टॉटोलॉजी एग्जाम्पल। अब दूसरा चीज है कॉन्ट्राडिक्शन। देखो ध्यान से, कॉन्ट्राडिक्शन मतलब क्या होता है, जिसका ट्रुथ वैल्यू हमने निकाला वो टेबल के अंदर, तो वो क्या आ रहा है दोस्तों, फॉल्स आ रहा है।
टॉटोलॉजी में क्या रहता है? T for tautology, T for true. लेकिन कॉन्ट्राडिक्शन, कॉन्ट्राडिक्ट हो गया, हम लोग बोलते हैं ना अरे तू कॉन्ट्राडिक्ट हो गया, मतलब गलत हो गया, फॉल्स हो गया। यानी कि अगर जिसका ट्रुथ वैल्यू कोई भी टेबल के अंदर फॉल्स आ रहा है for all the possible combination, उसमें भी जितने भी पॉसिबल कॉम्बिनेशन है उसमें सभी में उसका वैल्यू फॉल्स आ रहा है, तो उसको हम लोग बोलेंगे दोस्तों क्या बोलेंगे? कॉन्ट्राडिक्शन। और उसको भी डिनोट किया जाता है स्मॉल लेटर सी से, जैसे कैपिटल, अ, टॉटोलॉजी के लिए टी, वैसे कॉन्ट्राडिक्शन के लिए सी। ये आपको याद रखना है। एग्जाम्पल क्या है? P and negation of P, ये भी एग्जाम्पल याद रख लो बस, मैं आपको बता रहा हूं इसका मीनिंग कैसे आया, ये क्यों है कॉन्ट्राडिक्शन, ये भी बता रहा हूं, ध्यान से देखना। अब तीसरा चीज है दोस्तों जिसका नाम है कंटिजेंसी। अब कंटिजेंसी क्या होता है? अब कंटिजेंसी ये बहुत ही ना दोनों का मिला हुआ चीज है, बहुत इजी है याद रखना। कंटिजेंसी मतलब क्या होता है? It is neither tautology, tautology भी नहीं है, मतलब जितने भी पॉसिबल कॉम्बिनेशन है वो ट्रू भी नहीं है, नॉर कॉन्ट्राडिक्शन, मतलब जितने भी पॉसिबल ट्रूथ वैल्यू है वो फॉल्स भी नहीं है। तो ना तो टॉटोलॉजी है ना तो कॉन्ट्राडिक्शन है, मतलब मिक्स टाइप का है, यानी कि उसमें ट्रू भी होगा फॉल्स भी होगा, ट्रू भी होगा फॉल्स भी होगा, फॉल्स फॉल्स ट्रू ट्रू, जो, जो भी है, लेकिन it is a combination of true and false, it is a combination of true and false, it is known as the contradiction. ये आपको sorry it is known as the contingency, ये याद, याद रखना है। तो पहला क्या पढ़ा? टॉटोलॉजी। टॉटोलॉजी में क्या होता है? सभी लोग ट्रू होते हैं, जितने भी पॉसिबल कॉम्बिनेशन है ट्रू रहेंगे, तो वो टॉटोलॉजी है, denoted by small letter T. ठीक है, एग्जाम्पल याद रख लो, वैसे एग्जाम्पल तो कई सारे हो सकते हैं, लेकिन अभी के लिए याद रख लो पी और नेगेशन ऑफ पी। कॉन्ट्राडिक्शन सभी लोग फॉल्स रहेंगे, example this denoted by small letter C. Contingency mixture, ठीक है, नाइदर टॉटोलॉजी मतलब पूरा टॉटोलॉजी भी नहीं है, पूरा कॉन्ट्राडिक्शन भी नहीं है, क्या है? कंटिजेंसी। अब देखो आ रहा है असली खेल, दिस इज द टेबल। आपके सामने प्रूफ करके दिखाऊंगा दोस्तों, आपके सामने सब कुछ प्रूफ होगा। यहां पे आपको बस मेरा साथ देना पड़ेगा। क्या साथ देना पड़ेगा? कि आपको मेरे साथ यहां पे देखना पड़ेगा। क्या देखना पड़ेगा? समझ लो पी है, मैं वैल्यू ले रहा हूं, पहला ट्रू ट्रू ले रहा हूं, दूसरा ट्रू फॉल्स ले रहा हूं, तीसरा फॉल्स ट्रू ले रहा हूं और चौथा फॉल्स फॉल्स ले रहा हूं। यही रहता है ना सबके लिए, तो true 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 false false true false, ये चार पॉसिबल कॉम्बिनेशन है हमारे। अब यहां पे देखो निगेशन ऑफ पी लिखना है, मतलब पी का उल्टा, तो ट्रू का यहां पे फॉल्स हो जाएगा, यहां पे ट्रू का फॉल्स हो जाएगा, यहां पे फॉल्स का ट्रू हो जाएगा, यहां पे फॉल्स का ट्रू हो जाएगा। अब ये क्यू दिख रहा है, क्यू का उल्टा, तो ये क्यू वाला लाइन है, तो क्यू का उल्टा ये ट्रू है तो ये हो जाएगा फॉल्स, ये फॉल्स है तो ये हो जाएगा ट्रू, ये ट्रू है तो ये हो जाएगा फॉल्स, ये फॉल्स है तो हो जाएगा ट्रू। इतना समझा? बहुत बेसिक था ये तो, बहुत बेसिक था, इतना समझ में आ गया होगा। लेकिन अभी लिखा है यहाँ पे कि पी और निगेशन ऑफ पी, जो हम लोग का एग्जाम्पल था पहला टॉटोलॉजी में, देखो ये एग्जाम्पल है ना, ठीक है, टॉटोलॉजी में हमारा क्या है, ये वाला एग्जाम्पल है, तो यही एग्जाम्पल को मैं ले रहा हूं, आपको प्रूफ करके दिखाना पड़ेगा ना। आपको मैं बोला कि ये टॉटोलॉजी है, मैंने आपको बता दिया, ठीक है, लेकिन आप बोलोगे कि सर ये टॉटोलॉजी क्यों है, क्यों है ना, क्योंकि हमारा एक्चुअल में टॉटोलॉजी का मतलब ये होता है कि all the value should be true, then only it will be tautology. तो ये हमारा जो लिखा हुआ है ये टॉटोलॉजी है कि नहीं वो चेक करो। अब ये मैं लिख दिया यहाँ पे, अब इसको सॉल्व करो। इसको सॉल्व कैसे करेंगे, देखो यहाँ पे ध्यान से कि पी और निगेशन ऑफ पी, मतलब हमको क्या करना है, ये पी लेना है और ये निगेशन ऑफ पी कहां गया।
देखो यहाँ पे ध्यान से देखना, ये जो पी वाला लाइन है, ये ये पी वाला लाइन है ना, ये पी वाला लाइन है, और क्या चाहिए हम लोग को, ये निगेशन ऑफ पी चाहिए, मतलब निगेशन ऑफ पी वाला लाइन ये वाला, तो ये वाला लाइन और ये वाला लाइन, मतलब इन शॉर्ट ये दोनों को हम लोग को क्या करना है, और करना है। देखो बीच में क्या है, और करना है। तो और का कंडीशन तो आपको पता ही है डिसजंक्शन का, कि अगर फॉल्स फॉल्स रहेगा तो ही फॉल्स है, बाकी सब ट्रू है, करेक्ट है। तो इसमें देखो फॉल्स फॉल्स दिख रहा है क्या, ये ट्रू फॉल्स है, ये ट्रू फॉल्स है, ये फॉल्स ट्रू है, ये फॉल्स ट्रू है, मतलब किसी में भी फॉल्स फॉल्स नहीं है, मतलब बाकी सब ट्रू। तो नॉर्मली हमारा और का कंडीशन क्या है कि if two P and Q अगर फॉल्स रहेगा, इधर भी फॉल्स रहेगा तो फॉल्स होता है, हमारा कंडीशन वही है। तो यहाँ पे तो फॉल्स फॉल्स है ही नहीं, मतलब सब ट्रू आएगा, यानी कि इन शॉर्ट इसका जो वैल्यू मिलेगा हम लोग को वो क्या मिलेगा, ट्रू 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 ट्रू। क्यों मिला ट्रू? क्योंकि ट्रू फॉल्स भी ट्रू होता है, ट्रू फॉल्स भी ट्रू होता है, फॉल्स ट्रू भी ट्रू होता है एंड फॉल्स ट्रू भी ट्रू होता है, क्योंकि कोई भी ऐसा स्टेटमेंट नहीं है जिसमें फॉल्स फॉल्स दिया है, तो ये सभी ट्रू आ गया। और इसका मतलब ये है दोस्तों, जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया कि all the values are true, जितने भी पॉसिबल कॉम्बिनेशन थे उसके ट्रूथ टेबल के अंदर वो सब ट्रू है। इसका मतलब ये क्या है मेरा, ये एक टॉटोलॉजी है। क्या है दोस्तों, आपको समझ में आ रहा है अभी मैंने क्या बताने की कोशिश किया, ये एक टॉटोलॉजी है। तो ये हमने क्या कर दिया दोस्तों, प्रूफ करके दिखा दिया कि इफ अगर कोई भी एक ट्रूथ टेबल के अंदर जितने भी पॉसिबल कॉम्बिनेशन एक चीज का आ रहा है, अगर वो सब ट्रू आ रहा है तो वो एक टॉटोलॉजी है। ये हमने प्रूफ करके दिखा दिया। समझ में आ गया, पहला चीज प्रूफ करके दिखा दिया हूं, ठीक है। अब दूसरा चीज प्रूफ करेंगे। दूसरा चीज क्या था हमारा, ये सेकंड वाला एग्जांपल, ये वाला कॉन्ट्राडिक्शन का सब फॉल्स आना चाहिए, ये वाला एग्जांपल है। तो P and negation of P लेते हैं, चलो P and negation of P ले लिया मैंने, ठीक है। P and negation of P, मैंने गलती लिखा हुआ है यहाँ पे, इसको मैं करेक्ट करता हूं, ठीक है। क्या है यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हुआ है, ठीक है, इसको मैं करेक्ट कर रहा हूं, P and negation of P ले रहा हूं, करेक्ट है। अब देखो यहां पे ध्यान से, ब्लैक ले लेता हूं, चलो। अब यहां पे क्या है, P and negation P, मतलब किसको किसको लेना है दोस्तों, किसको किसको लेना है यहां पे देखो, यहां पे ध्यान से देखना किसको किसको लेना है। अभी मुझे इसको मैं मिटा देता हूं, इसका काम हो गया, इसका काम हो गया, इसको मैं मिटा रहा हूं, ठीक है। इतना समझ समझ में आ रहा है कि नहीं दोस्तों? देखो थोड़ा आपको प्रेजेंटेशन में अच्छा देने की कोशिश कर रहा हूं ताकि आपको समझ में आ जाए। अब मुझे क्या निकालना है, पी और नेगेशन पी निकालना है, लेकिन इसका क्या निकालना है, पी एंड नेगेशन पी का एंड निकालना है, मतलब फिर से पी एंड नेगेशन पी, ये दोनों का मुझे क्या निकालना है, एंड निकालना है। एंड का कंडीशन क्या बोलता है कि अगर दोनों ट्रू रहेंगे तो ही ट्रू है, बाकी सब फॉल्स रहेंगे। तो देखो इसमें पी एंड पी में, पी एंड पी में कोई भी है क्या, ट्रू और ट्रू, ट्रू और ट्रू, ट्रू और ट्रू, ट्रू और ट्रू, कोई भी ट्रू एंड ट्रू नहीं है, मतलब बाकी सब फॉल्स रहेंगे, मतलब कोई भी ट्रू नहीं है, तो मतलब जितने भी है ये सभी क्या होंगे दोस्तों, फॉल्स होंगे। तो ये भी फॉल्स आ जाएगा, ये भी फॉल्स आ जाएगा, ये भी फॉल्स आ जाएगा, ये भी फॉल्स आ जाएगा। तो यहां पे आपको क्लियर कट दिख रहा है कि ऑल the possible combination, इसका जो ट्रुथ वैल्यू आ रहा है वो सभी का फॉल्स आ रहा है। इसका मतलब ये क्या होगा मेरे लिए, बताओ ये क्या होगा, ये होगा मेरे लिए कॉन्ट्राडिक्शन।
आ गया ना दोस्तों, क्या होगा ये कॉन्ट्राडिक्शन। तो हमने ये प्रूफ करके दिखा दिया कि इफ कोई भी ट्रूथ टेबल के अंदर हमारा जितने भी पॉसिबल कॉम्बिनेशन का वैल्यू सबका फॉल्स अगर आता है तो वो कॉन्ट्राडिक्शन होता है, ये प्रूफ करके दिखा दिया हमने, ठीक है। अब तीसरा जो एग्जांपल था हमारे लिए क्या था दोस्तों, कंटिजेंसी, मतलब क्या होना चाहिए, ना टॉटोलॉजी होना चाहिए ना कॉन्ट्राडिक्शन होना चाहिए, मिक्स होना चाहिए, ठीक है। तो चलो देखते हैं लास्ट वाला, मतलब पी एंड क्यू, ये पी एंड क्यू है, तो पी एंड क्यू मतलब फिर से ये पी और ये क्यू, मतलब ये वाला लाइन, ठीक है, ये वाला लाइन चेक करो, पी एंड क्यू करना है, इसका मतलब मुझे क्या करना है, ये वाला पी और क्यू, ये दोनों को ही क्या करना है, एंड करना है। तो पी एंड क्यू एंड करना कब होता है, जब ट्रू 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 होता है तो ही ट्रू होता है। तो ट्रू ट्रू क्या होता है दोस्तों, ये ट्रू है ये ट्रू है, तो हमारा आंसर भी क्या आएगा, ट्रू आएगा। ये ट्रू है ये फॉल्स है तो क्या आ जाएगा, फॉल्स आ जाएगा। ये फॉल्स है ये ट्रू आ जाएगा तो क्या आ जाएगा, फॉल्स आ जाएगा। लेकिन ये फॉल्स है और ये फॉल्स है तो क्या हो जाएगा, फॉल्स ही आ जाएगा, because we know that the only true and true only gets true. तो यहाँ पे जब आप देखोगे, यहाँ पे जब आप नोटिस करोगे तो आपको एक चीज रियलाइज होगा कि यहाँ पे ट्रू भी है, यहाँ पे फॉल्स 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 भी है, मतलब ना तो ये कॉन्ट्राडिक्शन है, मतलब पूरा फॉल्स भी नहीं है तो कॉन्ट्राडिक्शन है, ना तो पूरा ट्रू है तो टॉटोलॉजी भी नहीं है, तो नाइदर टॉटोलॉजी नॉर कॉन्ट्राडिक्शन, तो क्या होगा, ऑब्वियसली वो होगा कंटिजेंसी। इसका मतलब ये जो चीज आया हमारे लिए वो क्या है दोस्तों, वो है दोस्तों कंटिजेंसी। क्या है वो, कंटिजेंसी। और हेंस प्रूफ, ये तीनों मैंने प्रूफ करके आपके सामने ही करके दिखाया। उम्मीद कर रहा हूं कि आपको ये चीज बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, बहुत अच्छे से। क्लियर है कि नहीं, मुझे कमेंट करके बताना, क्लियर है, समझ में आ गया। अब चलते हैं एक नेक्स्ट टॉपिक बचा हुआ है जिसका नाम है लॉजिकल इक्विवेलेंस। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि इसको समझो, ये इक्विवेलेंस है कि आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा कि प्रूफ करके दिखाओ ये इक्विवेलेंस है कि नहीं। जैसे हम लोग बचपन में टेंथ स्टैंडर्ड में left hand side is equal to right hand side proof कर पूछता था ना, वैसे सेम यहाँ पे भी पूछेगा, लेकिन आपको करना क्या है वो आपको बेसिक समझना पड़ेगा। That is topic है हमारा लॉजिकल इक्विवेलेंस। अब ये लॉजिकल इक्विवेलेंस है क्या, जैसे कि मैं आपको बता दूं कि अगर कोई भी दो स्टेटमेंट, ध्यान से सुनना बच्चे लोग, ये आखिरी टॉपिक है हमारा, फिर आज का लेक्चर खत्म हो रहा है, टेंशन मत लेना, बहुत बेहतरीन है। इसके बाद जो आएगा वो सीधा एग्जांपल्स और प्रैक्टिस सेट करवाऊंगा, एक्सरसाइज करवाऊंगा, लेकिन इसको समझ लो क्या बोल रहा है कि टू, क्या बोल रहा है, two statements patterns are equivalent. मतलब अगर कोई भी दो स्टेटमेंट पैटर्न दिया हुआ है, स्टेटमेंट पैटर्न मतलब पी एंड क्यू हो सकता है, पी और क्यू, पी कंडीशन, कुछ भी हो सकता है ना, तो उसको स्टेटमेंट पैटर्न बोलते हैं, जो हमने स्टार्टिंग में पढ़ लिया। तो अगर कोई भी दो स्टेटमेंट पैटर्न जो आ रहे हैं वो इक्विवेलेंट आ रहे हैं, क्या आ रहे हैं दोस्तों, अगर वो इक्विवेलेंट आ रहे हैं, इक्विवेलेंट का मतलब क्या होता है, सेम सेम आना, बराबर आना, इक्वल आना, सेम सेम आना, समझ में आ रहा है। तो अगर दो कोई भी अपने जो स्टेटमेंट पैटर्न आ रहे हैं वो इक्विवेलेंट आ रहे हैं तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, लॉजिकल इक्विवेलेंस बोलेंगे। और एक और चीज है कि उसका जो ट्रुथ टेबल होगा वो भी क्या होगा, आइडेंटिकल होगा। उसका जो ट्रुथ टेबल का जो वैल्यू मिलेगा वो सेम टू सेम होंगे, यानी कि अगर एक साइड सब ट्रू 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 है तो उसका भी ट्रू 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 होना चाहिए, एक का ट्रू फॉल्स है तो उसका भी ट्रू फॉल्स होना चाहिए, मतलब जैसा पहला रहेगा दूसरा भी वैसे ही होगा। अगर दोनों सेम है तब उसको हम लोग क्या बोलेंगे, उसको हम लोग बोलेंगे कि वो क्या है, लॉजिकल इक्विवेलेंट है, ठीक है। और उसको डिनोट कैसे करेंगे कि मतलब समझ लो कोई दो चीज है तो पहले को ए मान लिया, दूसरे को बी मान लिया, तो ए तीन डैश बीच में दिख रहा है तो इसको हम लोग बोलते हैं इक्विवेलेंट का सिंबल, तीन डैश का, ये वाला तीन डैश इक्वल होता है और एक और डैश कर दिया तो ये सिंबल को हम लोग बोलेंगे इक्विवेलेंट का सिंबल। अब यहाँ पे थोड़ा सा देखो, समझ लो मैंने पहला लिया हुआ है पी वी एंड पी, इसको हमने ऑलरेडी निकाला हुआ है, समझ लो P V and P already निकाला हुआ है, क्या निकाला है, ट्रू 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 निकाला हुआ है, ठीक है। तो लिख दो वहां पे ऑलरेडी निकाला हुआ है ना, मैंने सेम एग्जांपल इसलिए लिया क्योंकि पहले भी हमने निकाला हुआ है, एक्स्ट्रा मेहनत नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसका वैल्यू हमने ऑलरेडी निकाला हुआ है, चारों का कितना है, ट्रू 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 है चारों का, ठीक है, समझ में आ रहा है। ये चारों का कितना है, इसका भी ट्रू है, इसका भी ट्रू है, इसका भी ट्रू है, ठीक है, ठीक है, मैंने एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा ये बना दिया, इसकी जरूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ पे देखो ध्यान से, अब दूसरा क्या है, हाँ सॉरी, दूसरा क्या है हमारे पास, इसमें क्या है कि ये जो P and negation of P, P and negation of P है, ठीक है ना, यहाँ पे ध्यान देना, यहाँ पे फिर से मिस्टेक हुआ है, ठीक है, यहाँ पे ये P है, दिस इज पी, इसको मैं करेक्ट करता हूं, कभी कभी तकलीफ देता है, हाँ निगेशन ऑफ पी अब आएगा बराबर, इसको हम लोग क्या बोलेंगे पी, निगेशन ऑफ पी। तो ये P and negation of P का तो वैल्यू ऑलरेडी हमने निकाला हुआ है ना, चेक करो देखो, P and negation P यही है ना, तो क्या है, फॉल्स फॉल्स सभी फॉल्स है, ठीक है ना, ये हमने निकाला हुआ है। लेकिन ये क्या है, उसका भी निगेशन है, मतलब एक्चुअल में ये जो P and negation of P जो हमने ऑलरेडी निकाला हुआ है, इसका वैल्यू क्या था, फॉल्स था, फॉल्स था, फॉल्स था, फॉल्स था, इसका भी हम लोग को क्या निकालना है, निगेशन निकालना। ये पूरे का निगेशन क्या हो जाएगा, ये फॉल्स का हो जाएगा ट्रू, करेक्ट है, ये फॉल्स का हो जाएगा ट्रू, ये फॉल्स का हो जाएगा ट्रू, ये फॉल्स का भी हो जाएगा ट्रू। तो यहां पे जब आप नोटिस करो, इसको मैं समझ लो मान लेता हूं दोस्तों, इसको आपके सामने मैं मान लेता हूं, क्या मान लेता हूं कि ये मेरा ए है, ठीक है, इसको मैंने क्या मान लिया, मेरा ए है, ये वाला जो चीज है इसको मैंने क्या मान लिया कि ये मेरा ए है, और ये वाली चीज को मैंने मान लिया कि ये मेरा बी है। तो आपने जब नोटिस किया ये दोनों ट्रू आ रहा है, ये दोनों ट्रू आ रहा है, ये भी ट्रू आ रहा है, ये भी ट्रू आ रहा है, इसका मतलब जो भी पी और पी और निगेशन पी है, यानी ए जो है और जो बी है यानी negation of P and negation of P, ये जो है ये दोनों का ट्रुथ वैल्यू जो आ रहा है वो आइडेंटिकल आ रहा है। जैसे मैंने आपको बताया पढ़ा के कि अगर उस चीज का वो वैल्यू आइडेंटिकल आता है तो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि ये दोनों जो है, यानी कि जो मेरा ये है, क्या बोलते हैं इसको, पी वी एंड पी जो है ये पहला वाला, और दूसरा वाला जो है एंड ऑफ पी, ठीक है ना, and of P and negation of P, ये दोनों जो है ये क्या है दोस्तों, ये दोनों आइडेंटिकल है। हम लोग ने यहां से इसको प्रूफ करके दिखा दिया कि ये दोनों चीज क्या है, आइडेंटिकल है, यानी इसके इसको हम लोग क्या बोलेंगे, लॉजिकल इक्विवेलेंट बोलेंगे। क्या बोलेंगे दोस्तों, लॉजिकल इक्विवेलेंट। क्लियर है? तो उम्मीद कर रहा हूं कि आपको ये चीज बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। तो जितने भी टॉपिक्स थे हमारे, चाहे वो स्टेटमेंट पैटर्न क्या होता है, स्टेटमेंट लेटर क्या होता है, टॉटोलॉजी, कॉन्ट्राडिक्शन, कंटिजेंसी हो गया, या फिर लॉजिकल इक्विवेलेंस, ये सभी चीज बहुत ही बारीकी से मैंने आपको एक्सप्लेन किया है दोस्तों। इतना टाइम लेके क्यों किया, क्योंकि आपका बेसिक कॉन्सेप्ट अगर आपका स्ट्रॉन्ग रहेगा तो इसके आगे जब नेक्स्ट लेक्चर में आपके लिए एग्जांपल्स और एक्सरसाइज के क्वेश्चंस लाऊंगा ना, तो आपको बहुत ईजी लगेगा वो। ट्रस्ट मी, मेरे साथ भरोसा करो थोड़ा सा, लेकिन यार आपको मैं निराश होने नहीं दूंगा, आपको टॉपर बना के छोड़ूंगा, खासकर मैथमेटिक्स और बाकी सब्जेक्ट्स में। टेंशन बिल्कुल मत लेना। तो इसी के साथ आज का लेक्चर वीडियो समाप्त होता है। Thank you so much watching this video. ये वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज हमें कमेंट करना, आगे के लेक्चर्स कंटिन्यूस आ जाएंगे तो कमेंट करते रहना।
वीडियो अगर पसंद आया है, अच्छा लगा है, मेहनत आपको अगर पसंद आ रही है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना एंड अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर सकते हो, ठीक है। जरूर से शेयर करना, सबको इन्फॉर्म तो एटलीस्ट कर सकते हो, अपने माउथ से बोल के, अपने मुंह से बोल के अपने दोस्तों को बोल सकते हो कि JR Tutorials पे भी अब ट्वेल्थ के वीडियोस आ रहे हैं साइंस स्ट्रीम के, तो please share to everyone. And first time आया हो चैनल पे, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, पसंद आ रहा है दोस्तों तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बाजू में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि फ्यूचर में हम कभी भी वीडियोस लाएंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.